नमस्कार दोस्तों, भैंस के जब आफरा आ जाता है तो कई बार उसकी स्थिति इतनी ख़राब हो जाती है कि वो नीचे गिर जाती है। और जब नीचे गिर जाती है, खड़े होने में कभी खड़ा होती है, कभी बैठती है, उठती है, बैठती है, पेट दर्द जैसे लक्षण आते हैं, तो उस स्थिति में हमें क्या इलाज करना चाहिए? तो इलाज के लिए हमने आपको बताया था कि पहले आप जो भी आपके पास 10 नंबर की नीडल है, उस नीडल की सहायता से उसके पेट में डाल करके और उसका जितना भी गैस है वो बाहर निकालें। और गैस बाहर निकालने के बाद उसमें आप इंट्रारूमन सीपीएम इंजेक्शन 15 एमएल डाल दें और जो भी आपके पास एंटी ब्लॉट बोतल है जो 100 एमएल की आती है, एक बोतल आप वो उसमें डाल दें। इसके अलावा आपको इंट्रामस्कुलर इंजेक्शन में बताया गया था कि आपको सीपीएम इंजेक्शन लगाना है 10 या 15 एमएल और पेट दर्द और सूजन और सभी के लिए जो इंजेक्शन आता है, दर्द, सूजन, बुखार और पेट दर्द के लिए कीटोप्रोफेन, ये इंजेक्शन हमने 20 एमएल इंट्रामस्कुलर इसको लग दिया था, 15 से 20 एमएल। तो ये जो मैं सभी आपको बातें बता रहा हूँ फ्रेंड्स, आप पूरी तरह से समझ गए होंगे कि पिछले वीडियो में हमने ये इलाज किया था और यही भैंस थी जो नीचे गिर गई थी, उठ रही थी, बैठ रही थी, बहुत ज़्यादा बेचैन थी। और जो इलाज हमने किया था उसका रिजल्ट, फीडबैक, कई हमारे फ्रेंड्स ने ये हमसे गुजारिश की थी कि आप जो भी ट्रीटमेंट करते हैं प्लीज़ उसका फीडबैक बताएं कि कितने दिन आपने इसका ट्रीटमेंट किया और उसका रिजल्ट क्या मिला। तो ट्रीटमेंट में फ्रेंड्स मैं आपको बता देता हूं कि कल हमने इसका इलाज किया था हमारे मनोज जी ने, और वो आज आपके सामने है ये भैंस स्क्रीन पे, वही भैंस वही जगह। कल इसकी कितनी ख़राब कंडीशन थी और जो ट्रीटमेंट मनोज जी ने किया, जो मैंने अभी आपको बताया, उसका इतना शानदार रिजल्ट हुआ। तो आप आराम से वो जो ट्रीटमेंट है उसको सीख सकते हैं। फ्रेंड्स, अगर किसी भी प्रकार की जानकारियाँ आप भैंस से संबंधित चाहते हैं, इलाज प्रैक्टिकली चाहते हैं, तो हमारे इस चैनल को आप सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, क्योंकि इसी प्रकार की जानकारियाँ हम लगातार हमारे चैनल पर लेके आते रहते हैं। कोई भी बात अगर आपको समझ में नहीं आती है, कोई इंजेक्शन के बारे में आपको जानना है, कोई विधि के बारे में जानना है, तो आप हमें आराम से कमेंट कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आपको बकरियों का प्रैक्टिकल इलाज देखना है तो उसके लिए भी हमारा जो ऊपर आपको गोला दिख रहा है बकरी का इलाज और देखभाल, इसे आप ज़रूर सब्सक्राइब कर लें।